अभी ऑफ लेट मैं prashant kishor जी को फॉलो कर रहा हूँ, और क्योंकि उनकी बातें कनेक्ट करती हैं मेरे से। I think वो सिर्फ वो तथ्य रखते हैं सामने और सार्थक बातें करती हैं, पॉजिटिव बातें करते हैं। तो
आपको पता है, आप मेरे शो पर तीसरे मेहमान हैं जिन्होंने ये कहा है।
अच्छा,
पंकज त्रिपाठी जी और अक्षरा सिंह इससे पहले यही बात कह चुके हैं, और इसलिए मेरी दिलचस्पी और बढ़ रही है क्योंकि prashant kishor से मेरा संवाद है, मुझे उनसे करना है, लेकिन नॉर्मल बिहारी के मन का मुझे भी नहीं पता। मैं ग्राउंड पे जाऊंगा, देखूंगा वहां पर उनके मन में क्या चल रहा है, लेकिन जो बिहार से जिन्होंने निकलकर थोड़ा बहुत नाम कमाया है, थोड़ा या बहुत ज्यादा नाम कमाया है, वो prashant kishor की बातें कर रहे हैं। क्यों ऐसा है?
क्योंकि वो ये सब अगेन कास्ट या रिलीजन और इन सब से उठ के बहुत ही प्रैक्टिकल बातें कर रहे हैं। और स्पेसिफिकली एक बात, जैसे मैं भी थोड़ा सा इंटरेस्ट रखता हूँ पॉलिटिक्स में, <clears throat> मैं भी हमेशा सोचता था कि बिहार में आप कैसे रियलाइज करवाएं लोगों को कि मतलब क्या क्या समझ बूझ के वोट देना चाहिए। और मैं कहता था कि यार छोड़ो सब कुछ, मैं अपनी पत्नी से कहता था, बहुत बार पहले कह चुका हूं कि सेल्फिश भी होके सोचे ना आदमी, ये बड़ी बड़ी बातें नहीं, समाज कल्याण, देश कल्याण, जाति कल्याण, कम्युनिटी, कुछ नहीं, अपने बारे में सोचिए, आपको क्या मिल रहा है, क्या चीज से आप पर असर पड़ता है और आपके बच्चों पर। तो ये अगेन कोइंसिडेंस है कि 2 दिन पहले ही मैंने prashant kishor का कोई इंटरव्यू देखा और उसमें वो एग्जैक्टली यही बात कर रहे थे कि सेल्फिश होके जो अभी वो गांव गांव टूर कर रहे हैं, तो मुझे लगा कि नहीं, वो तो फिर वही है ना, आप कनेक्ट पाते हैं और आप उनकी जो भी और बातें मैंने सुनी है वो बहुत प्रैक्टिकल लगती हैं, बहुत ऑनेस्ट लगती हैं।